क्या सोने की कीमतें जल्द ही दो लाख तक पहुंचने वाली हैं? दो लाख, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, दो लाख एक बहुत बड़ा अमाउंट है। क्योंकि अगर सोने के दाम देखें वो दिन प्रतिदिन यानी हर दिन जो है आप देखें कि सोने के दाम जो है वो बढ़ते ही जा रहे हैं। अब लोगों ने बैंक में पैसे रखना कम कर दिया है और सोने में इन्वेस्ट करना ज्यादा कर दिया है, क्योंकि लोगों का ऐसा मानना है कि आज हम जितने का भी सोना खरीद रहे हैं कल हमें सोना जो है वो उससे ज्यादा का मिलने वाला है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि सोना यानी जो भारतीय हैं वो सोने को सबसे ज्यादा खरीदते हैं, क्योंकि हमारी जो इंडियन मैरिजेस होती हैं, हमारे जो विवाह होते हैं, उनमें सोने का लेन देन ज्यादा होता है। और आप देखिए उनमें सोने को चढ़ाना या सोने को स्त्री को देना या सोना खरीदना जो है वो शुभ माना जाता है। अमूमन अगर हमारे कोई त्योहार भी होते हैं भारतीय संस्कृति में तो हम लोग जो है वो सोना खरीदते हैं। लेकिन अब ये पीले कलर का यानी पीली धातु, ये जो आपको पीले कलर का येलो मेटल जो आपको दिखती है, जिस तरह से येलो की बात करें, ये अब इतना महंगा होने वाला है कि आपकी पकड़ से जो है ये बाहर होने वाला है। और experts की माने तो experts का साफ तौर पर कहना है कि कभी सोना जो है वो 10 ग्राम 2000 से ज्यादा भी हुआ करता था, कभी 24,000 हुआ करता था, कभी 18,000 भी हुआ करता था, लेकिन अब आप अगर माने तो अब सोना जो है वो 70,000 के पार चला गया है। और आहिस्ता आहिस्ता अगर आपको ये बता दें कि experts का ये कहना है कि सोना 1 से 2 लाख भी जल्द हो जाएगा। लेकिन अब experts की निगाहें किस पर है? Experts की निगाहें हैं क्या आने वाले समय में जब आप लोगों के घर पर शादियां होंगी तो क्या आप, आप अपनी बहू और बेटियों को उपहार पर ये सोना दे पाएंगे? या आपको पुराने जमाने में जाना पड़ेगा जहां पर लोग जो है वो सोने का पानी चढ़ाकर जो है वो उपहार गिफ्ट किया करते थे। जब पुराने जमाने की बात करते हैं तब सब लोग अमीर नहीं हुआ करते थे, वो एक रिंग खरीदा करते थे, यानी एक सिर्फ सोने की रिंग खरीदा करते थे या छोटा सा सोने का कोई भी आभूषण यानी ऑर्नामेंट खरीदते थे, अपनी बहू को या अपनी बेटी को दे देते थे और कहते थे कि हमारे पास यही है क्योंकि हमारी हैसियत ही इतनी है। सबकी बात नहीं कर रही हूँ, अमीर लोग पुराने जमाने में भी बहुत ज्यादा सोना खरीदते थे, राजे महाराजा बहुत ज्यादा सोना खरीदते थे, लेकिन फिलहाल जिनके पास पैसे नहीं होते थे वो शगुन के तौर पर जो है अपनी बेटी अपनी बहू को जो है एक ऑर्नामेंट भेंट करते थे और बाकी अगर उन्हें देना होता था तो उस पर वो जो है सोने का पानी चढ़ा कर दिया करते थे। और आपने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता दुनिया जो है वो आगे बढ़ती गई, जमाना पीछे छूटता गया, नया जमाना आता गया। तो यहाँ पर माँ बाप हो या ससुराल वाले हो, उन्होंने अपनी बेटियों और बहू को जो है सोने के सेट, सोने के कंगन, सोने के टीके, सोने के मांग टीके, बहुत ज्यादा जो है वो रिंग्स देना गिफ्ट कर, शुरू कर दिया और कहीं ना कहीं ये रीति रिवाज बनता चला गया। और अब आप अगर शादी करने जाते हैं तो आप अपनी बहू बेटी के लिए बहुत ज्यादा सोना खरीदते हैं, आप अपने रिश्तेदारों के लिए बहुत ज्यादा सोना खरीदते हैं, कभी भी कोई चीज हो आप उस पर सोना देते हैं। एक सोने को शुभ भी माना जाता है और ऐसा भी लगता है कि सोने को अगर हमने किसी को गिफ्ट किया तो हमारा एक एसेट तैयार हो गया, यानी हमारे पास एक प्रॉपर्टी तैयार हो गई। लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि भारतीय संस्कृति की ये चीजें अब बाहर भी जा रही हैं? अब फॉरेन के भी लोग, यूएस, अमेरिका, कनाडा के लोग जो हैं वो सोने में इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब वो बैंकों में पैसा नहीं रख रहे, अब वो सोने में इन्वेस्ट कर रहे हैं और सोना खरीद रहे हैं और सोना इसीलिए खरीद रहे हैं क्योंकि आज आपने अगर 60 से 70 का सोना खरीदा, कल को सोने के भाव ज़्यादा हो गए तो ये सोना आपको उस कीमत पे पड़ जाएगा, आपके पैसे भी पूरे हो जाएंगे और आपको बढ़े हुए पैसे भी जो है वो मिल जाएंगे। और ये सोना आपकी बहू, बेटियां, बीवियां पहनेंगी तब भी आपके घर रहेगा और आपके पास एक हिसाब से ही आपका अमाउंट रहेगा। आपको बता दें कि बैंक इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं देता जितना सोने पर आता है, लेकिन फिलहाल जब आप मेरे साथ experts की राय सुनेंगे ना, तब आपके पाँव तले ज़मीन निकल जाएगी। सोने की कीमतों को experts देख रहे हैं कि ये कीमतें 3 गुना बढ़ते बढ़ते सोना जो है वो इतना बढ़ जाएगा, जिस तरह से सोने की एक दिन की कीमत जो है वो 3 गुना बढ़ रही है। और सोने की अगर मैं बात करूं तो 10 ग्राम सोना जो है वो जल्द ही 1 से 2 लाख, यानी 2 लाख तक यहाँ पर माना जा रहा है, 2 लाख तक पहुंच जाएगा। और इससे सुनार यानी जो ज्वेलर एसोसिएशन है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है, क्योंकि उनका ये मानना है कि शादी अमीर गरीब मिडिल क्लास सबका हर कोई करता है, लेकिन सोना हमारी पकड़ से बाहर होता जा रहा है। लोग अब सोना खरीदने से परहेज कर रहे हैं, ऐसा ना हो कि आगे हमें भी फाकाकशी का शिकार होना पड़े, लोग सोना ना खरीदे। अब ये सुने, 2015 में सोने की कीमतें 24,740 थी और वही 2006 में जाएं 8,250 थी। और वहीं अगर आप यहाँ पर 10 ग्राम सोने की कीमतों की मैं बात करूं, 2570 रुपया थी 1987 में। देखिए सोना किस तरह से बढ़ता जा रहा है और experts परेशान। एक्सपर्ट कह रहे हैं कि आने वाले 7 से 12 सालों में सोने की कीमतें 1 से 2 लाख हो जाएंगी। क्या आप सोना खरीदने वाले हैं या सोने से परहेज करने वाले हैं, उसके बारे में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपके पास कोई ऐसा फॉर्मूला हो तो सरकार को ज़रूर बताइए कि बढ़ती हुई सोने की कीमतों पर किस तरह से लगाम लगा सकते हैं। फिलहाल खबर इतनी ही कि experts भी देखना चाहते हैं कि सोने की कीमतें कहाँ तक जाती हैं और सोने की कीमतें हर दिन 3 गुना बढ़ रही हैं, जिससे दूसरा ज्वेलर एसोसिएशन भी परेशान हो गए हैं क्योंकि लोगों का रश बहुत कम हो गया है मार्केट में। तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin न्यूज़।